तो फर्स्ट पार्ट में हमने यहां तक बुनाई की थी, अब हम इसके आगे बुरना शुरू करेंगे, तो पहले हम राइट साइड वाले पार्ट को बुनेंगे, हम रॉंग साइड में हैं और पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे, पांच फंदो को सी सीधा बुनेंगे तो यह हमारे बॉर्डर के छे फंदे हो गए अब उन अपनी ओल करेंगे पांच फंदा उल्टा अब साइड में छे फंदे बचे हैं तो पांच फंदो को हम सीधा बुनेंगे अब हम फिर राइट साइड में हैं तो आठ फंदो को सीधा बुनेंगे दो तीन चार पांच छे सार आठ नाइन्थ फंदे को सेकेंडरी कलर से सीधा बुनेंगे फिर शेस आठ फंदे बचे हैं तो इन्हें हम सीधा बुनेंगे और लास्ट फंदा उल्टा, अब हम बारा फंदे बढ़ाएंगे, तरीका वही है, उंगली में ऐसे उनको लपेटेंगे, और सलाई पे चला देंगे, एक, दो, तो बारा फंदे हमने बढ़ा ले, अब हम रॉंग साइड में है, तो पहले फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे, अब उन दूसरी और करेंगे, बारा फंदो को सीधा बुनेंगे, पहली लाइन में थोड़ी सी परिशानी होती है, फिर बुनना आसान हो जाता है, तो हमने बारा फंदो को सीधा बुन लेंगे, अब साइड के छे फंदे जो थे बार्डर के उन्हें भी हम सीधा बुन लेंगे, अब हम उन अपनी ओर करेंगे, दो फंदा उल्टा, एक फंदा प्राइमरी से उल्टा, फिर दो फंदा प्राइमरी कलर से उल्टा, फिर लास्ट के छे फंदे बचे हैं, तो पास फंदा सीधा, और लास्ट फंदा उल्टा, अब हम राइट साइड में हैं, तो साथ फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर तीन फंदा सेकेंडरी कलर से सीधा, और फिर ये सबी फंदे प्राइमरी कलर से सीधे, अब रॉंग साइड से 18 फंदे हमारे सीधे रहेंगे, तो 18 फंदो को हमेंने सीधा बुल लिया, अब बीच के पास फंदो पर डिजाइन पड़ेगा, और लास्ट के 6 फंदे उन्हें हम सीधा बुनेंगे, पास फंदे सीधा, और लास्ट फंदा उल्टा, अब हम राइट साइड में हैं, तो देखिए फ्राइन यहां पे दो उल्टे फंदो की धारिया आ गए हैं, और पास फंदे में डिजाइन बन रहा है, इधर भी 6 फंदे हैं और इधर 18 फंदे हैं, तो यहां पे दो उल्टे फंदो की धारिया आए हैं, हम को 4 उल्टे फंदो की धारिया चाहिए, तो इन पास फंदो में डिजाइन बन जायेगा, तो मैं इतना बुन के आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रांट्स हम राइट साइड में हैं और यहाँ पे हमारा एक, दो, तीन, चार, चार धारिया बन चुकी है तो अब हमें इस लाइन में सभी फंदो को सीधा बुना है तो हमने सभी फंदो को सीधा बुन लिया अब देखिए फ्रांट्स हम राइट साइड में हैं तो पहले फंदे को स्लिप करेंगे, उन दूसरी और करेंगे और 9 फंदा सीधा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ 9 फंदा हमने सीधा बुन लिया, यानि टोटल हो गए 10 फंदे अब उन अपनी उर करेंगे और 13 फंदा उल्टा बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा और तेरा अब लास्ट के 6 फंदे बचे हैं तो 5 फंदे को सीधा बुलेंगे और लास्ट फंदे को उल्टा अब हम फिर राइट साइड में आ गए हैं तो 8 फंदे को सीधा बुलेंगे फिर एक फंदा सेकंडरी कलर के उन से सीधा फिर तीन फंदे प्राइमरी कलर के उन से सीधा फिर एक फंदा सेकंडरी कलर के उन से सीधा फिर तीन फंदे प्राइमरी कलर के उन से सीधा फिर एक फंदा सेकंडरी कलर के उन से सीधा फिर शेस फंदे प्राइमरी कलर के उन से सीधे अब रॉंग साइड में पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे नौ फंदे को सीधा बनेंगे फिर उन अपनी उर करेंगे और दो फंदा उल्टा एक फंदा सेकेंडरी कलर से उल्टा तीन फंदा प्राइमरी कलर से उल्टा एक फंदा सेकेंडरी कलर से उल्टा तीन फंदे प्राइमरी कलर से उल्टे एक फंदा सेकेंडरी कलर से उल्टा दो फंदा प्राइमरी कलर से उल्टा पाच फंदा प्राइमरी कलर से सीधा और लास्ट फंदा उल्टा अब हम राइट साइड में हैं तो साथ फंदे हम सीधा बुन लेंगे फिर तीन फंदा सेकेंडरी कलर से सीधा एक फंदा प्राइमरी कलर से सीधा फिर तीन फंदे सेकेंडरी कलर से सीधे एक फंदा प्राइमरी कलर से सीधा फिर तीन फंदे सेकेंडरी कलर से सीधे और से सभी फंदे प्राइमरी कलर से सीधे यानि अब डिजाइन जो है वो अभी तक एक पढ़ रहा था अब डिजाइन तीन पढ़ रहा है तो ये design complete करके मैं आपको दिखाते हूँ तेखिए friends मैंने design complete कर लिया अब इस line में सबी फंदे सीधे बुने जाएंगे तो मैंने primary color के उनसे सबी फंदे सीधे बुने ले अब हम wrong side में हैं तो border के 10 फंदे इस side में border के सीधे रहेंगे और 6 फंदे इस side में और बीच के 13 फंदो फंदो को उल्टा बना जाएगा तो देखिए friends मैंने design के बाद 2 line बना लिये अब इस line में हम right side में हैं और इस line में फिर हमें 4 फंदे जैसे हमने यहाँ पे 4 फंदे घटाये थे अब हमें 4 फंदे बढ़ाने होंगे तरीका वही रहेगा उंगली में लपेटेंगे उनको उंगली में लपेटेंगे और slide पे ऐसे चड़ा देंगे एक, दो, तीन और चार तो 4 फंदे हमने बढ़ा दिये अब हम बार्डर पे अब हो गए 6 फंदे थे और 4 फंदे बढ़ गए याने 10 फंदे हो गए तो हम 12 फंदों को सीधा बुन लेंगे बढ़ा हुए 4 फंदों को और जो हमारे बार्डर पे 6 फंदे थे उनको और डिजाइन के 2 फंदों को कुल 12 फंदों को हम सीधा बुन लेंगे तो 12 फंदों को हमने सीधा बुन लिया अब एक फंदा सेकंडरी कलर से सीधा फिर तीन फंदे प्राइमरी कलर से सीधे फिर एक फंदा सेकंडरी कलर से सीधा फिर तीन फंदे प्राइमरी कलर से सीधे एक फंदा सेकंडरी कलर से सीधा और श्रीस फंदे प्राइमरी कलर से सी अब देखिए 10 फंदे इस साइड में है 10 फंदे इस साइड में है बॉर्डर के 10 फंदे इस साइड में है 10 फंदे इस साइड में और बीच के 13 फंदों पे डिजाइन बनेगा तो हम हमने घटाने से पहले देखिए आज दिन घटाने से पहले चार डिजाइन बनाया था तो चार डिजाइन बना के मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंट्स हमने घटाने के बाद ये चार फंदे बढ़ाने के बाद हमने चार डिजाइन बना लिया है अब हम अपने प्राइमरी करर के उनसे दो फंदा सीधा और दो फंदा उल्टा कब चौदा लाइन का बादर बनाएंगे यानि डबल रिब में अब हम चौदा लाइन का बादर बनाएंगे हम एक भी फंदे नहीं घटाएंगे बस हमने सलाई बदल दी है अब हम दस नमबर की सलाई का यूज़ करेंगे तो मैंने चौदा लाइन का बादर बना लिया दस नमबर की सलाई पे चौदर लाइन का बादर बना दिया डबल रिब में अब हम इस इन सब फंदो को बाइंड आफ कर देंगे दो फंदो को बुनेंगे पीछे वाले फंदे को उठाएंगे आगे वाले पे चाहा लेंगे उन अपनी उर करेंगे अगला फंदा उल्टा है तो इसे उल्टा बुनेंगे पीछे वाले फंदे को उठाएंगे और आगे वाले पे चाहा लेंगे जो फंदा जैसा दिख रहा है उसे वैसे ही बुनके और पीछे वाले फंदे को आगे वाले पे चाहा लेंगे अब देखिए यह उल्टा दिखाए दे रहा है तो इसे उल्टा बुनेंगे पीछे वाले फंदे को आगे वाले पे चाहा लेंगे उन दूसरी हो, देखिए अगला फंदा सीधा दिख रहा है, तो इसे सीधा बनेंगे, पीशे वाले फंदे को आगे वाले पे शड़ा देंगे, तो इसी तरह करते वे सारे फंदों को बाइंड आफ कर लेंगे, तो हमने सब फंदों को बाइंड आफ कर दिया, अब हम इस लास पंदे से गोले को निकाल लेंगे और इसे कस देंगे और अब इसे काल देंगे और यह हमारा फ्रंट साइट का और यह हमारा फ्रंट साइट का राइट पार्ट त्यार हो गया है थैंक्स फार वाचिंग